सो ये फास्ट रिवीजन है तो हम इसको क्विकली करेंगे। चैप्टर है molecular basis of inheritance. Inheritance के पीछे जो बेस है वो कौन सा मॉलिक्यूल है हम जानते हैं, DNA या वो आरएनए भी हो सकता है। तो हम सबसे पहले DNA के बारे में देख लेते हैं। <clears throat> DNA है क्या? एक पॉलीमर है। पॉलीमर किसका? डीऑक्सी राइबोन्यूक्लियोटाइड का। तो जो पॉलीमर है उसकी लंबाई इसी चीज पर डिपेंड करती है कि उसमें कितने मोनोमर हैं, कितने बेसिस हैं, कितने न्यूक्लियोटाइड्स हैं। इवन अलग-अलग ऑर्गेनिज्म की ऑर्गेनिज्म की करेक्टरिस्टिक DNA की लंबाई होती है, है ना। आ, हर स्पीसीज में एक खास लेंथ का DNA प्रेजेंट होता है। अगर हम कुछ एग्जाम्पल्स को देखें तो बैक्टीरियोफेज, बैक्टीरियोफेज के यहाँ दो स्ट्रेन हैं, phi one seventy four and lambda, bacteriophage lambda. इन दोनों में भी इसमें बेसिस होते हैं 5386, जबकि लेमडा फेज बैक्टीरियोफेज में, लेमडा बैक्टीरियोफेज में बेसिस होते हैं 48,502, अड़तालीस हजार पाँच सौ दो और पाँच हजार तीन सौ छियासी। यहाँ न्यूक्लियोटाइड बोलेंगे, यहाँ जबकि बेस पेयर बोलेंगे, क्योंकि इसमें सिंगल स्टैंडर्ड DNA होता है, जबकि इसमें डबल स्टैंडर्ड DNA होता है। ई कोलाई की बात करें तो उसमें 4.6 मिलियन बेस पेयर्स होते हैं, जबकि ह्यूमन के हैप्लॉइड कंटेंट में 3.3 बिलियन बेस पेयर होते हैं। और अगर हम न्यूक्लियोटाइड की बात करें तो न्यूक्लियोटाइड के तीन कंपोनेंट होते हैं। न्यूक्लियोटाइड के <clears throat> तीन कंपोनेंट होते हैं, एक है शुगर, दूसरा है बेस और तीसरा है फॉस्फेट। शुगर और बेस जुड़े होते हैं ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड से, एन ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड, जबकि शुगर और फॉस्फेट जुड़े होते हैं फॉस्फोएस्टर लिंकेज से। शुगर के पाँच कार्बन हैं, क्योंकि ये पेंटोज शुगर है, तो ये फाइव कार्बन में फर्स्ट कार्बन पर हमेशा बेस अटैच होता है और न्यूक्लियोटाइड में फिफ्थ कार्बन पर फॉस्फेट अटैच होता है। अगर इसमें से हम फॉस्फेट को गायब कर दें तो फिर ये न्यूक्लियोसाइड रह जाता है, है ना, न्यूक्लियोसाइड।
अगर आरएनए की बात करें तो आरएनए में ये पेंटोज शुगर का नाम डीऑक्सीराइबोज ना होके क्या होगा? राइबोज शुगर होगा। उसमें डिफरेंस क्या होगा? डीऑक्सीराइबोज शुगर में यहाँ एच है, लेकिन राइबोज शुगर में यहाँ क्या होगा? OH प्रेजेंट होगा। तो राइबोज शुगर में सेकंड कार्बन पर OH प्रेजेंट होता है, जबकि डीऑक्सीराइबोज में H present होता है। एक डिफरेंस और होता है बेस का, है ना? तो बेस बेसिकली इसमें DNA में तो ए टी जी सी होते हैं, जबकि आरएनए में ए टी की जगह यू होता है, बाकी सब सेम होता है जी सी तो ज़रूर होता है, ठीक है? तो ये जो यू है वो है क्या? इसको आ, <clears throat> या थाइमीन क्या है? तो thymine basically five methyl uracil है। यूरेसिल में एक मिथाइल ग्रुप अटैच कर दो तो वो थाइमीन बन जाता है। यूरेसिल में एक मिथाइल ग्रुप ऐड कर दो तो क्या बन गया वो? थाइमीन बन गया फाइव मिथाइल यूरेसिल। ओके? तो इस तरह से हम देखें जो <clears throat> थाइमीन है वो थोड़ा सा ज़्यादा ज़्यादा स्टेबल है, ज़्यादा स्टेबल मॉलिक्यूल है यूरेसिल के मुकाबले। और अब न्यूक्लियोटाइड से हम डाई न्यूक्लियोटाइड या पॉलीन्यूक्लियोटाइड बनाएँ, न्यूक्लियोटाइड से दो न्यूक्लियोटाइड से अगर हम डाई न्यूक्लियोटाइड बनाएँ मॉलिक्यूल या फिर और इसमें जोड़ें, फर्दर जोड़ें तो पॉलीन्यूक्लियोटाइड बनाएँ, तब क्या होगा? तो हम जानते हैं न्यूक्लियोटाइड में फाइव कार्बन पर फॉस्फेट अटैच है, लेकिन इसका थ्री कार्बन पर OH प्रेजेंट है, ठीक है। तो होता यही है कि दो न्यूक्लियोटाइड्स अटैच होते हैं, <clears throat> वही फिर से एस्टर लिंकेज बनेगा, फॉस्फोएस्टर लिंकेज, लेकिन अब की बार फॉस्फोएस्टर जो लिंकेज बनेगा उसमें थर्ड कार्बन इन्वॉल्व हुआ और फिफ्थ कार्बन इन्वॉल्व हुआ, तो हम बोलेंगे इसमें जो बॉन्ड बना फॉस्फोएस्टर लिंकेज वाला आ, वो है three and three dash to five dash, ठीक है। थ्री कार्बन और फाइव कार्बन के बीच बना टू फाइव बन गया। अब अगर आप पॉलीन्यूक्लियोटाइड बनाना चाहते हो तो भी यही होगा, three two five three two five नीचे बढ़ाते जाओ बढ़ाते जाओ और चेन बड़ी होती जाएगी। अब देखो इस चेन में एक तरफ फाइव कार्बन फ्री है और दूसरी तरफ थ्री कार्बन फ्री है, तो इसलिए हम इस चेन को बोलेंगे five dash to three dash, ठीक है।
फाइव बॉन्डिंग के लिए फ्री है, इधर थ्री बॉन्डिंग के लिए फ्री है, तो हम बोलेंगे फाइव एंड टू थ्री एंड। अब अगर हम न्यूक्लियोसाइड और एड, जो नाइट्रोजनस बेस है उनके नोमेनक्लेचर की बात करें तो आपको ध्यान रखना पड़ेगा कि ए फॉर एडेनिन होता है, ये बेस है, और अगर इसमें शुगर को जोड़ दो, शुगर, अब शुगर दो टाइप की है, एक है डीऑक्सीराइबोज शुगर और दूसरी है राइबोज। बहरहाल आपने शुगर को जोड़ा पेंटोज शुगर को, तो एडेनिन की जगह ये हो गया एडिनोसिन, <clears throat> ऐसे ही ग्वानिन हो गया ग्वानोसिन। तो एडेनिन और ग्वानिन मतलब क्या, प्यूरिन। तो प्यूरिन में जब शुगर जोड़ते हैं तो बाद में ये एडिनोसिन या ग्वानोसिन हो जाता है। हाँ, अगर डीऑक्सीराइबोज शुगर होगी तो एडिनोसिन के आगे डीऑक्सी और जोड़ दो। लेकिन जब हम पायरिमिडीन में शुगर जोड़ते हैं तो इसका नाम फिर हो जाता है डीन, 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 है ना, जैसे साइटिडीन, जैसे यूरिडीन, जैसे थाइमिडीन। अब शुगर होगा डीऑक्सी तो यहाँ डीऑक्सी, नहीं तो सिंपल। आ, काफी समय तक ये चर्चा चली कि जो DNA है उसका स्ट्रक्चर कैसा होता है। तो ये जेम्स वाटसन और फ्रांसिस क्रिक ने प्रपोज किया एक DNA का मॉडल कि DNA ऐसा दिखाई देता है, है ना। उस मॉडल को हम बोलते हैं double helical model. Okay, double double helix structure of DNA या DNA स्ट्रक्चर का डबल हेलिकल मॉडल प्रपोज किया किसने, जेम्स वाटसन और फ्रांसिस क्रिक ने। तो ये जो मॉडल था उन्होंने भी कुछ साइंटिस्ट के काम के बेस पर, काम के आधार पर आ, इसको प्रपोज किया। तो उन्होंने एक तो रोजालिंड फ्रैंकलिन और मॉरिस विल्किंस ने जो एक्सरे डिफ्रैक्शन से डेटा पाया था उस डेटा का यूज करके आ, अपना मॉडल प्रपोज किया। और सिर्फ यही साइंटिस्ट नहीं थे, इनके अलावा एरविन चारगॉफ जो साइंटिस्ट थे जिन्होंने चारगॉफ रूल दिया। चारगॉफ रूल बेसिकली उन्होंने ये बताया किसी भी ऑर्गेनिज्म से कोई भी सेल निकालो, उस सेल में प्यूरिन और पिरिमिडीन का रेशियो हमेशा वन रेशियो वन होगा। और इसको और अच्छे से बोलें और स्पेसिफिकली बोलें तो एडेनिन का जो क्वांटिटी है वो थाइमिन के जस्ट इक्वल होगी और ग्वानिन की साइटोसिन के इक्वल होगी। तो A equal to T and G equal to C, this is called Chargaff law या आ, वही this is Chargaff law one ratio one इनका जो रेशियो है वो इक्वल होगा। इसी चीज़ को हम बोलते हैं चारगॉफ लॉ। तो इस चीज़ को भी डबल हेलिकल मॉडल मतलब ये भी डबल हेलिकल मॉडल का बेस है। बेसिकली जो बेस पेयरिंग है डबल हेलिकल मॉडल में, वो इसी कंसेप्ट पर आधारित है, बेस पेयरिंग कि ए के अपोजिट हमेशा टी होगा और जी के अपोजिट हमेशा सी होगा। अब डबल हेलिकल मॉडल की करेक्टरिस्टिक क्या क्या है? तो उसमें दो चेन्स होती हैं। DNA किसका बना होता है? दो पैरेलल, दो एंटी पैरेलल पॉलीन्यूक्लियोटाइड चेन्स का। इस पॉलीन्यूक्लियोटाइड चेन को हम स्ट्रैंड भी बोल सकते हैं। क्या बोल सकते हैं? स्ट्रैंड। तो कुल मिला के किसी भी DNA में दो स्ट्रैंड होते हैं और ये जो चेन्स हैं, ये जो स्ट्रैंड हैं, इनकी जो बैकबोन है, इनकी जो बैकबोन है, वो बैकबोन बनी होती है शुगर और फॉस्फेट से। इसमें शुगर और फॉस्फेट अटैच होके ये बैकबोन बनी है, जबकि इसमें इस बैकबोन में अंदर की साइड लाई करता है बेस, नाइट्रोजनस बेस, है ना। So backbone of this polynucleotide chain constitute by sugar and phosphate and the base project inside. और जैसा कि हमने बात की, इनकी जो पोलैरिटी है वो एंटी पैरेलल होगी। मीन्स अगर इधर फाइव है तो इसका इधर थ्री होगा। आ, और ये दोनों स्ट्रैंड एक दूसरे से अटैच हैं हाइड्रोजन बॉन्ड्स के द्वारा। ये जो हाइड्रोजन बॉन्ड्स हैं वो बनते हैं नाइट्रोजनस बेसिस के बीच में। ए और टी के बीच में डबल बॉन्ड होता है, जबकि जी और सी के बीच में ट्रिपल बॉन्ड होता है हमेशा। इसका बेनिफिट ये होता है कि <clears throat> ए में, एडेनिन में दो दो आ, ये होते हैं, रिंग्स होते हैं, जबकि इधर एक रिंग होता है, इधर दो, इधर एक रिंग। तो <clears throat> जो इसकी दोनों स्ट्रैंड के बीच की डिस्टेंस है वो हर जगह एक जैसी बनी रहती है। अगर ए के अपोजिट टी होगा और जी के अपोजिट सी होगा, इस वजह से जो डिस्टेंस है दोनों स्ट्रैंड की हेलिक्स में वो यूनिफॉर्म बनी रहती है। So this generate approximately uniform distance between the two strand of the helix. ये किसकी वजह से है? वही ए के अपोजिट टी और जी के अपोजिट सी। डबल बॉन्ड और ट्रिपल बॉन्ड को भी याद रखना है। और ये जो इसमें आ, कॉइलिंग है, वो कॉइलिंग राइट हैंडेड फ़ैशन में रहती है, राइट हैंडेड फ़ैशन में रहती है, okay, right right handed fashion में रहती है। और इसका जो पिच है या जो एक हेलिक्स है, एक हेलिक्स को हम पिच ही बोलेंगे, है ना। एक हेलिक्स का जो आ, वो है साइज़ है वो 3.4 नैनोमीटर होता है और इसमें नियरली 10 बेस पेयर होते हैं। तो फिर एक कंजिक्यूटिव बेस से दूसरे कंजिक्यूटिव बेस की जो डिस्टेंस होगी वो होगी 0.34 नैनोमीटर। और जो plane of one base pair, plane of one base pair stack over the other in double helix, इसकी वजह से एक्स्ट्रा स्टेबिलिटी, एडिशनल स्टेबिलिटी आती है। हाइड्रोजन बॉन्ड तो दोनों स्टैंड को स्टेबिलिटी देता ही है, इनकी जो स्टैकिंग है, stacking over other, stacking of, stacking of base pair, plane of. So these are the characteristic of double helical model given by Watson and Crick. अब हम DNA की जो पैकेजिंग है किसी न्यूक्लियस के अंदर, किसी सेल के अंदर, वो देखते हैं। तो DNA की पैकेजिंग पहले हम यूकैरियोट के अंदर देखेंगे, फिर हम देखेंगे प्रोकैरियोट के अंदर। तो दरअसल DNA ये पैकेज होके DNA जिसका कि डायमीटर टू नैनोमीटर है, ये कुछ प्रोटीन्स के साथ पैकेज होकर बनाता है और ये फर्दर कंडेंस होके थोड़ा डिफरेंट टाइप का क्रोमेटिन, फर्दर कंडेंस होके डिफरेंट टाइप का क्रोमेटिन, तो DNA से बना क्रोमेटिन, क्रोमेटिन, क्रोमेटिन और फाइनली क्या बन गया, क्रोमोसोम। तो यहाँ से यहाँ तक लगातार क्या हो रहा है, कंडेंसेशन हो रहा है, पैकेजिंग हो रही है और उन पैकेजिंग में रेस्पॉन्सिबल होती हैं कुछ प्रोटीन्स। तो उन प्रोटीन्स को बोलते हैं हिस्टोन प्रोटीन और साथ ही साथ नॉन हिस्टोन प्रोटीन। ठीक है, तो हम इन हिस्टोन प्रोटीन और नॉन हिस्टोन प्रोटीन की स्टडी करने वाले हैं। ठीक है, सबसे पहले देखो जो हिस्टोन प्रोटीन्स होती हैं, यहाँ हम देख ये स्मॉल स्मॉल यूनिट दिखाई दे रही हैं, ये एट यूनिट दिखाई दे रहे हैं, मींस एट टाइप का हिस्टोन प्रोटीन्स है। H one A, H one A नहीं sorry, H two A, H two B, H three, H four, ये सब यूनिट डबल डबल हैं। तो इस तरह से ये एट यूनिट हो गई, ये मिलके एक एक कंप्लीट यूनिट बनाती है। इन सब आठ से मिलके एक यूनिट बनी, उसे ऑक्टामर बोलते हैं।
और वही ऑक्टामर, अच्छा अगर इस ऑक्टामर की बात करें, इस हिस्टोन प्रोटीन की बात करें, तो पहली बात तो ये पॉजिटिवली चार्ज्ड होता है और दूसरी बात ये बेसिक होता है नेचर में। ये बेसिक किसकी वजह से होता है? दरअसल इसमें जो अमीनो एसिड हैं उनकी एबंडेंस रहती है बेसिक अमीनो एसिड की। तो बेसिक अमीनो एसिड कौन से हैं? लाइसिन और आर्जिनिन। और यही लाइसिन और आर्जिनिन की जो साइड चेन्स होती हैं उन साइड चेन्स पर पॉजिटिव चार्ज भी होता है, है ना। तो इनमें लाइसिन और आर्जिनिन काफी ज्यादा होता है, उसकी वजह से इसका बेसिक नेचर आता है। साथ ही साथ उनकी जो साइड चेन है उन पर पॉजिटिव चार्ज होता है, तो ये जो हिस्टोन है वो पॉजिटिव है। अब पॉजिटिव चार्ज हिस्टोन पर निगेटिवली चार्ज्ड DNA रैप होता है। DNA हम जानते हैं निगेटिवली चार्ज्ड होता है, तो वो रैप होता है। और तो वो जो ऑक्टामर था उस ऑक्टामर के ऊपर रैप हो गया, तो हमें यहाँ स्ट्रक्चर दिखाई दे रहा है। ऑक्टामर के ऊपर लगभग 200 बेस पेयर DNA रैप होता है, 200 बेस पेयर DNA. अब इस स्ट्रक्चर को हम बोलते हैं न्यूक्लियोसोम। क्या बोलते हैं? न्यूक्लियोसोम। ठीक है, तो ये न्यूक्लियोसोम, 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 ये सब न्यूक्लियोसोम्स हैं। बेसिकली हम इसे हम क्रोमेटिन बोलेंगे। जो भी रैपिंग हो गई DNA से आगे, जब भी प्रोटीन अटैच हो गया इसे हम बोलेंगे क्रोमेटिन। ओके, लेकिन ये क्रोमेटिन जिसमें कि न्यूक्लियोसोम्स हैं, इसकी अपीयरेंस आती है बीड्स ऑन स्ट्रिंग टाइप की, मतलब एक धागा है और धागा पर बीड्स लगे हैं, इस टाइप की अपीयरेंस आती है। अब इससे फर्दर, इससे फर्दर जो कंडेंसेशन होगा, फर्दर जो वाइंडिंग होगी, पैकेजिंग होगी, उसमें H1 protein responsible है। H1 protein भी हिस्टोन प्रोटीन है। तो हम जो देख रहे हैं ये वाला जो DNA है बीच बीच में, इस DNA को हम बोलते हैं लिंकर DNA. लिंकर DNA को अटैच करता है वो है H1 histone. Okay, so histone H1 protein bind to linker DNA between nucleosome, forming the forming the macromolecular structure known as chromatin fiber. तो H1 protein linker DNA से जुड़ जाता है। उसके बाद हम इसे क्या बोलते हैं? क्रोमेटिन, जिसकी शेप कैसी है? Beads on string. अब फर्दर कंडेंसेशन होता है। अब अगर फर्दर कंडेंसेशन होगा तो उसके लिए अब हिस्टोन प्रोटीन नहीं, नॉन हिस्टोन प्रोटीन की जरूरत होगी। किसकी जरूरत होगी? Non histone protein. तो <clears throat> उस नॉन हिस्टोन प्रोटीन की वजह से फर्दर जो पैकेजिंग हो रही है उसमें बेसिकली जो क्रोमेटिन है वो क्रोमेटिन में जो न्यूक्लियोसोम है वो बहुत ज़्यादा पैक्ड दिखाई दे रहे हैं। इसमें इस वन टर्न को एक जो एक टर्न है इसका पैक्ड न्यूक्लियोसोम वाले क्रोमेटिन का, इसको हम सोलिनॉइड बोलते हैं। तो बहरहाल हम इस क्रोमेटिन को सोलिनॉइडल क्रोमेटिन भी बोल सकते हैं। अब देखो सोलिनॉइड में कितने आपको दिखाई दे क्या? न्यूक्लियोसोम। तो one two three four five six nucleosomes दिखाई दे रहे हैं। आगे फर्दर कंडेंसेशन होगा तो फिर वो बनेगा पहले एक्सटेंडेड क्रोमेटिन, फिर बनेगा कंडेंस्ड क्रोमेटिन, और कंडेंसेशन होगा तो फाइनली वो बन जाएगा क्रोमोसोम। सभी का जो डायामीटर है वो हमें पता। DNA का तो हमने देखा टू नैनोमीटर था, बीड्स ऑन स्ट्रिंग वाले क्रोमेटिन का है 11 नैनोमीटर, सोनिसॉइडल का नैनोमीटर, जबकि एक्सटेंडेड का है 300 नैनोमीटर, कंडेंस्ड क्रोमेटिन का है 700 नैनोमीटर और क्रोमोसोम का है 1400 नैनोमीटर। तो जैसा कि हमने देख ही लिया कि जो, और जानते भी हैं कि जो सेल्स होती हैं उनमें क्रोमोसोम या क्रोमेटिन बीड्स ऑन स्ट्रिंग वाला तो न्यूक्लियो न्यूक्लियस में दिखाई देता है हमेशा ऑलवेज, लेकिन उससे ज्यादा कंडेंसेशन अगर दिखता है तो समझ लो वहाँ सेल डिवीजन चल रहा है, सेल डिवीजन चल रहा है। तो जो ये कंडेंसेशन है वो सेल डिवीजन के दौरान होता है। बाकी जब नॉर्मल सेल, जब सेल डिवीजन में नहीं होती, इंटरफेज में होती है, या फिर कोई सेल जो कि कोई स्पेसिफिक सेल है, कोई स्पेशलाइज सेल है जिसमें कि सेल डिवीजन नहीं होता, तो उसमें न्यूक्लियस में हमेशा क्रोमोसोम नहीं दिखता, ना कंडेंस्ड क्रोमोसोम क्रोमेटिन दिखाई देगा, बल्कि जो क्रोमेटिन दिखाई देगा उसकी शेप वही वाली होगी, बीट्स ऑन स्ट्रिंग टाइप। तो जो कंडेंसेशन दिखाई देता है, फर्दर कॉइलिंग दिखाई देती है, वो सिर्फ कब दिखाई देती है? ड्यूरिंग सेल डिवीजन, और स्पेसिफिकली प्रोफेज, इवन आप कहोगे मेटाफेज, ठीक है, मेटाफेज पर प्रॉपरली कंडेंसेशन हो जाता है क्रोमोसोम्स में, क्रोमोसोम्स में। बाकी प्रोफेज में भी कंडेंसेशन स्टार्ट हो जाता है।
तो उसके लिए फर्दर पैकेजिंग के लिए हम जानते हैं नॉन हिस्टोन क्रोमोसोमल प्रोटीन की रिक्वायरमेंट होती ठीक है? अब जो क्रोमेटिन है न्यूक्लियस के अंदर, वहाँ कुछ रीजन क्रोमेटिन के लूजली पैक्ड होते हैं, जबकि कुछ डेंसली पैक्ड होते हैं। लूजली पैक्ड स्टेनिंग के समय लाइट स्टेन देते हैं और डेंसली पैक्ड स्टेनिंग के समय डार्क स्टेन देते हैं। ठीक है? तो उस लूजली पैक्ड को हम बोलते हैं यूक्रोमेटिन और डेंसली पैक्ड को बोलते हैं हम हेट्रोक्रोमेटिन। ट्रांसक्रिप्शन के बेस पर देखें तो यूक्रोमेटिन ही ट्रांसक्रिप्शनली एक्टिव है, जबकि हेट्रो डार्क स्टेन दे रहा है, वो तो इनएक्टिव है, मीन्स उसका ट्रांसक्रिप्शन नहीं होगा, और अगर ट्रांसक्रिप्शन नहीं होगा तो फिर आ, उसका प्रोटीन भी नहीं बनेगा। अब पैकेजिंग हम प्रोकैरियोट्स में भी देख लेते हैं। तो प्रोकैरियोट्स में क्रोमोसोम तो नहीं होता, इवन हम जानते हैं उसमें न्यूक्लियस भी नहीं होता और वो क्रोमोसोम भी नहीं होता जो हमने अभी देखा। तो इसमें बेसिकली जो आ, जो भी इसका जेनेटिक मटेरियल है वो सेल में बिना न्यूक्लियर मेम्ब्रेन के प्रेजेंट रहता है। उस रीजन को जिसमें कि जेनेटिक मटेरियल रहता है, जिसमें कि DNA रहता है, उसे हम बोलते हैं न्यूक्लियोइड। उसे क्या न्यूक्लियोइड। और यहाँ भी सेम वही DNA नेगेटिव चार्ज है और कुछ पॉजिटिव चार्ज प्रोटीन्स होते हैं जिन पर पॉजिटिव चार्ज होता है, तो वो DNA और पॉजिटिव चार्ज प्रोटीन्स है ना, पॉजिटिव चार्ज प्रोटीन्स की मदद से वहाँ भी पैकेजिंग होती है और एक स्ट्रक्चर बन जाता है, उस स्ट्रक्चर को हम बोलते हैं न्यूक्लियोइड। ठीक है, न्यूक्लियोइड। उस न्यूक्लियोइड में the nucleoid is organised in large loops held by proteins. तो जो न्यूक्लियोइड होता है उसमें लूप्स दिखाई देते हैं और जो वो लूप्स होते हैं वो प्रोटीन्स के द्वारा होल्ड रहते हैं, है ना, वो प्रोटीन्स के द्वारा होल्ड रहते हैं। तो यही न्यूक्लियोइड है।